नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल पर। आज हम लेकर आए हैं अतुल माहेश्वरी, जो आपका एग्जाम होने वाला है अक्टूबर के अंदर। तो आज हम इस वीडियो में आपके लिए लेकर आए हैं जनरल नॉलेज यानी कि सामान्य विज्ञान के कुछ क्वेश्चंस देखने वाले। लगभग हम 50 क्वेश्चंस देख लेंगे इस वीडियो के अंदर। ये 50 क्वेश्चंस आपके एग्जाम के रिगार्डिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है, आ, मानव द्वारा सर्वप्रथम किस धातु का उपयोग आरंभ किया गया? जो मानव था सबसे पहले उसने किस धातु का प्रयोग किया था? कांस्य, चांदी, तांबा या लोहा? तो इसका ऑप्शन नंबर सी है जो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। यानी कि मानव ने सबसे पहले किस वस्तु का, किस धातु का प्रयोग किया था? तांबे का। किसका किया था? तांबे का। नेक्स्ट है हमारा, भारत में वह प्राचीनतम स्थान जहाँ स्टेडियम के अवशेष मिले, यानी कि भारत के अंदर वह प्राचीनतम स्थान कौन सा है जहाँ स्टेडियम के अवशेष मिले हैं? तो इसका ऑप्शन नंबर सी यानी कि धोलावीरा के अंदर मिले हैं। नेक्स्ट है हमारा, सिंधु सभ्यता में अनाज के बड़े बड़े जो कोठार कहाँ मिले? जो सिंधु सभ्यता में अनाज के जो बड़े अनाज रखने के लिए जो बड़े बड़े जो कोठार है वो कहाँ मिले? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, लोथल या सभी स्थानों पर। तो इसका ऑप्शन नंबर जो ए है, इनकी मोहनजोदड़ो के अंदर क्या है, अनाज रखने के सबसे बड़े कोठार कहाँ मिले हैं? मोहनजोदड़ो के अंदर। नेक्स्ट है हमारा, बैलगाड़ी के इक्के के साँचे कहाँ मिले हैं? बैलगाड़ी की जो इक्के के साँचे है वो कहाँ मिले हैं? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, हड़प्पा, चन्हुदड़ो, चन्हुदड़ो, लोथल या लोथल रंगपुर। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। इनकी बैलगाड़ी की जो इक्के के साँचे वो कहाँ मिले हैं? हड़प्पा, चन्हुदड़ो के अंदर। नेक्स्ट है हमारा, सरसों के साक्ष्य सिंधु स्थानों में किस स्थानों से प्राचीन सरसों के जो साक्ष्य हैं वो सिंधु सभ्यता के अंदर किस स्थानों पर प्राप्त हुए हैं? कालीबंगा, लोथल, बनावली या रंगपुर। तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि कालीबंगा है वहां पर सरसों के साक्ष्य मिले हैं। नेक्स्ट है हमारा, सिंधु सभ्यता में किस धातु की नृत्य करती हुई महिला की जो मूर्ति है प्राप्त हुई है? सिंधु सभ्यता में जो किस धातु की मूर्ति है जहां महिला के नृत्य करते हुए प्राप्त हुई है? स्वर्ण, पाषाण, कांस्य या चांदी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, कांस्य। जो महिला की मूर्ति है वो कैसी मिली है, किस धातु की है? कांस्य की। नेक्स्ट है हमारा, मोहनजोदड़ो में मिला कुबरदान बैल अंकित किया गया ताम्रपत्र, चांदी पत्र, कांस्य पत्र या सील। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, ताम्रपत्र। जो कुबरदान बैल का अंकित किया गया किस में किया गया है? ताम्रपत्र। नेक्स्ट है हमारा, निम्नलिखित नगरों में से क्षेत्रफल में कौन सा सबसे अधिक विस्तृत था? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, धोलावीरा या कालीबंगा। तो इसके अंदर बताना है कि सबसे नगरों में सबसे जिसका क्षेत्रफल सबसे बड़ा ज़्यादा था, सबसे बड़ा जो अधिक विस्तृत कौन सा था? मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, धोलावीरा या कालीबंगा। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि हड़प्पा सभ्यता सबसे बड़ी सभ्यता थी सिंधु सभ्यता के अंदर। नेक्स्ट है हमारा फर्श में अलंकृत ईंटों का एकमात्र स्थान मिलता है मोहनजोदड़ो, कालीबंगा, हड़प्पा या लोथल। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कालीबंगा में फर्श पर अंकित ईंटों का क्या मिला है, स्थान मिला है। नेक्स्ट है आर्यों की सबसे प्रमुख नदी कौन सी थी? सिंधु, गंगा, यमुना या सरस्वती। तो आर्यों की सबसे जो प्रमुख नदी थी वह थी सरस्वती और सिंधु घाटी सभ्यता भी स्थित है। नेक्स्ट है हमारा भारतीय वेदांत दर्शन का आधार क्या है? रामायण, महाभारत, उपनिषद या अष्टाध्यायी। जो भारत के जो वेदांत का है उसका आधार कौन सा क्या है? तो इसका ऑप्शन नंबर उपनिषद है जो भारत के वेदांत दर्शन का क्या है, आधार है। नेक्स्ट है हमारा हिंद, भारत की जनता के संदर्भ में हिंद शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने, हिंद शब्द का प्रथम बार प्रयोग किसने किया था? ऑप्शन नंबर अरबों ने सबसे पहले हिंद शब्द का हिंदुओं के लिए क्या किया था, प्रयोग किया था। नेक्स्ट है हमारा निम्नलिखित में से किसने सर्वप्रथम भारत को इंडिया का, यानी भारत को सबसे पहले इंडिया किसने कहा? यूनानी, शक, कुषाण या अरब। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ये यूनानियों ने सबसे पहले भारत को क्या कहा था, इंडिया कहा था। सबसे प्राचीन दर्शन किसे माना गया है? न्याय, सांख्य, मीमांसा या वेदांत। तो इसका ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। सांख्य को सबसे प्राचीन दर्शन माना गया है। नेक्स्ट है गायत्री मंत्र किस देवता से संबंधित है? मित्र, सावित्री, प्रश्न या सूर्य। तो जो गायत्री मंत्र है वो किससे संबंधित है? सूर्य देवता से संबंधित है गायत्री मंत्र। नेक्स्ट है हम पढ़ने वाले हैं भारत के जो मध्यकाल और आधुनिक काल में जो क्या क्या घटित हुआ था उसके अंदर हम पहले हमने जो पढ़ा था वो हमारे जो काल में पढ़ा था, जो हमारे प्रथम काल है पाषाण काल में पढ़ा था, और अब हम ये पढ़ने वाले हैं मध्यकाल और आधुनिक काल में क्या होता है। सब किसने इब्राहिम लोदी को विरुद्ध आक्रमण का निमंत्रण बाबर को दिया, यानी कि नहीं दिया था? किसने इब्राहिम लोदी को अब जो इब्राहिम लोदी के विरुद्ध निमंत्रण का बाबर को नहीं दिया था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, मोहम्मद लोदी ने नहीं दिया था। नेक्स्ट है हमारा बाबर द्वारा किस राजा के विरुद्ध जिहाद का सर्वप्रथम लगाया गया? जिहाद का नारा सबसे पहले बाबर ने किस राजा के विरुद्ध लगाया था? राणा सांगा, हसन खान मेवाती, मदीनी राय या नुसरत खान। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि मेवाड़ नरेश राणा सांगा के के विरुद्ध में जिहाद शब्द का प्रयोग बाबर ने सर्वप्रथम किया था। नेक्स्ट है मैं हमारा विस्फोटक पदार्थों का प्रयोग करना बारूद बाबर ने कहाँ से सीखा था? ईरानियों से, तुर्कों से, मंगोलों से, चीनियों से। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ईरानियों से बाबर ने क्या सीखा था? बारूद, गोला बारूद सीखा था। नेक्स्ट है हमारा चंदेरी कहाँ है? उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, राजस्थान या बिहार। तो चंदेरी कहाँ पर स्थित है? मध्य प्रदेश, एमपी के अंदर। कहाँ है चंदेरी? कहाँ है? एमपी के अंदर। नेक्स्ट है हमारा आरामबाग कहाँ स्थित है? काबुल, आगरा, दिल्ली या जौनपुर। तो आरामबाग है जो वो कहाँ स्थित है? काबुल के अंदर है। कहाँ है? काबुल के अंदर। नेक्स्ट है हमारा किस युद्ध में हुमायूं को निर्वासित होना पड़ा? कन्नौज, घाघरा, चुनार या चौसा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। कन्नौज का युद्ध हुआ था जिस समय हुमायूं को क्या करें अपने राज्य से क्या हुआ था, निर्वासित होना था, होना पड़ा। फर्श की पच्चीकारी करने में अलंकरण का सर्वाधिक प्रयोग किस इमारत में हुआ? हुमायूं का मकबरा, ताजमहल, एतमादुद्दौला का मकबरा या अकबर का मकबरा। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, हुमायूं का मकबरा। नेक्स्ट है हमारा चुनार कहाँ है? उत्तर प्रदेश, बिहार, बंगाल या मध्य प्रदेश। तो चुनार कहाँ पर स्थित है? उत्तर प्रदेश, यूपी के अंदर है। कहाँ है चुनार? यूपी के अंदर। नेक्स्ट है हमारा निजाम नामक भिश्ती द्वारा हुमायूं को नदी के किनारे के किस युद्ध के पहुंचाया गया? चौसा का युद्ध, बिलग्राम का युद्ध, कन्नौज के युद्ध के बाद या मुदाबिर युद्ध के बाद। तो इसका ऑप्शन नंबर काल मुगल कालीन कौन से भवन को ताज का पूर्वागामी कहा जाता था? मुगल काल के अंदर ताज का पूर्वागामी किस भवन को कहा जाता था? तो इसका ऑप्शन नंबर बी यानी कि जो पुराना किला है मस्जिद, उसे क्या कहा जाता था? ताज का पूर्वागामी। नेक्स्ट है हमारा शेरशाह द्वारा निर्मित किस भवन की तुलना आगरा के ताजमहल से की गई? तो इसका ऑप्शन नंबर जो हमारा बी ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा दान का लंगर स्थापित किया गया। जो दान का लंगर है वो कहाँ स्थापित किया गया? तो बाबर, हुमायूं, शेरशाह या अकबर, यानी कि दान का जो दान का लंगर है वो किसने स्थापित किया था? तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा जो लंगर है वो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा कौन ऐसा कौन सा शासक था जो लगान निश्चित करने समय नरमी से पेश आता और वसूली के समय कड़ाई बरतता था? तो इसका option number A right answer हो जाएगा, अलाउद्दीन खिलजी। ऐसा था जो लगान जब जब लगान लगाता था उस समय तो बहुत ही नरमाई से पेश आता था, जब वसूला जाता था कर तो बहुत ही कड़ाई से पेश आता। फतेह सिंह पत्ता कौन थे? इसका सेनानी थे। कौन थे? एक सेनानी थे फतेह सिंह पत्ता। नेक्स्ट है हमारा सलीम का जन्म किस राजकुमार राजपूत राजकुमारी से हुआ? हरकाबाई, मरियम उज़मानी, मानबाई या जोधाबाई। तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा राइट हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इनकी हरकाबाई। सो सलीम का विवाह किससे हुआ था? हरकाबाई। और ये सलीम कौन था? जहांगीर। नेक्स्ट है हमारा मीर बख्शी पद सल्तनत युग के किस पद के लिए सम्मान है? दीवाने आरिस, दीवाने कोई, दीवाने मुस्तखराज, दीवाने वकील। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा दीवाने आरिज। नेक्स्ट है सैनिकों की निश्चित संख्या जो मनसबदारों को अपने यहाँ रखनी पड़ती थी कहलाती थी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा जात। क्या? जात। हम यहाँ पर संविधान के रिलेटेड क्वेश्चंस देखने वाले हैं, जो आपका जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है एग्जाम के रिगार्डिंग। भारतीय संविधान का निर्माण करने वाली संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? B doctor B Bhimrao Ambedkar, C Rajagopalachari, doctor Rajendra Prasad या जवाहरलाल नेहरू। तो इसका ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो संविधान सभा का निर्माण करने वाली संस्था थे, सभा थे, उसके क्या थे? अध्यक्ष थे। नेक्स्ट है हमारा संविधान सभा की जो पहली बैठक है कब हुई थी? 9 दिसंबर 1946, 9 जुलाई 1946, 9 दिसंबर 1947 या 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। इसका ऑप्शन नंबर जो ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा, संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को। नेक्स्ट है हमारा भारतीय संविधान में कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? तो भारतीय संविधान के अंदर तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट है हमारा भारतीय सब भारत की प्रस्तावना में अब तक बार कितनी बार जो प्रस्तावना है भारत की उसके अंदर अब तक कितनी बार संशोधन हुआ? एक बार, चार बार, छह बार या कोई संशोधन नहीं हुआ। तो इसका ऑप्शन नंबर हमारा राइट आज हो जाएगा ऑप्शन नंबर यानी कि भारतीय प्रस्तावना के अंदर कितनी बार संशोधन हुआ है अभी तक? एक बार हुआ है। नेक्स्ट है संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? भीमराव अंबेडकर, वल्लभ भाई पटेल, पंडित नेहरू या डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जो भीमराव अंबेडकर थे वो संविधान सभा के प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे और जो राजेंद्र प्रसाद थे वो संविधान सभा के अध्यक्ष थे। तो आपको दो चीज़ें ईजिली याद रखनी है कि जो प्रारूप समिति के अध्यक्ष तो थे भीमराव अंबेडकर और जो संविधान सभा के अध्यक्ष थे वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। नेक्स्ट है संविधान की प्रस्तावना में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? स्वतंत्रता, समानता, बंधुत्व या अहिंसा। तो इसका ऑप्शन नंबर दो हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी अहिंसा का उल्लेख नहीं है हमारी प्रस्ताव के अंदर, बाकी समानता, बंधुत्व, स्वतंत्रता इन तीनों का उल्लेख है। नेक्स्ट है हमारा संविधान सभा संविधान कब अंग, अंग स्वीकार किया गया? 26 जनवरी उन्नीस सौ उनपचास, 26 जनवरी 1950, 15 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास या 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। तो इसका ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। जो अंगीकृत स्वीकार किया गया था वो कब किया गया था? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को अंगीकृत किया गया। संविधान में भारत को क्या कहा गया? राज्यों का संघ, संघ राज्य, राज्यों का एक संगठन, राज्यों का परिसंघ। तो संविधान में भारत को क्या कहा गया? इसका राज्यों का संघ क्या कहा गया? राज्यों का संघ कहा गया भारत को। नेक्स्ट है संविधान पर अंतिम रूप से संविधान सभा के कितने सदस्यों ने हस्ताक्षर किए थे? दो सौ चौरासी, दो सौ नब्बे, दो सौ बासठ या दो सौ छियानवे। तो इसका जी ऑप्शन नंबर जो हमारा है इनकी दो सौ छियानवे सदस्यों ने संविधान का अंतिम रूप से संविधान तैयार हुआ था सभा में दो सौ छियानवे सदस्यों ने साइन किया था। नेक्स्ट है, संविधान के वे कौन से विषय थे जो 26 जनवरी 1950 से पूर्व ही लागू कर दिए गए? नागरिकता, संक्रमणकारी उपबंध, अंतरिम संसद या उपरोक्त सभी। तो इसका option number D right answer हो जाएगा। इन तीनों को क्या कर दिया, संविधान 26 जनवरी 1950 से पूर्व ही लागू कर दिया गया। नेक्स्ट है, संविधान के आधारभूत उद्देश्य एवं लक्ष्यों का संविधान के किस भाग में वर्णन किया गया? मौलिक अधिकार वाले भाग, प्रस्ताव में, नीति निर्देश तत्व भाग चार में, उद्देश्य कहीं पर भी स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं दी। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा प्रस्तावना में। नेक्स्ट है हमारा, संविधान सभा अंतरकालीन संसद के रूप में कब कार्य करने लगी? जो संविधान सभा है अंतरकालीन संसद के रूप में कब कार्य करने लगी थी? 7 जनवरी 1950 को। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसके तहत ये स्वीकार किया गया कि युद्ध उपरांत द्वितीय महायुद्ध एक संविधान सभा का गठन किया जाएगा जो भारत में संविधान का क्या करेगी, निर्माण करेगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, क्रिप्स मिशन आया था 1942 के अंदर। नेक्स्ट है, जिसमें भेजा गया था कि संविधान भारत के अंदर संविधान का निर्माण करेगी। संविधान सभा की दूसरी बैठक तो कब हुई थी? 9 दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस, 20 अक्टूबर उन्नीस सौ छियालीस, सौ सोलह नवंबर उन्नीस सौ छियालीस या ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस। तो इसका ऑप्शन नंबर डी है हमारा राइट आंसर हो जाएगा, यानी ग्यारह नवंबर ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को संविधान सभा की दूसरी बैठक बुलाई गई। ना फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।